नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics verma. तो दोस्तों आज ये हमारा जो speedometer है हम इसे पूरा ओपन करेंगे और इसकी सेटिंग वगैरह कैसी होती है वो भी देखेंगे, इसके अंदर कौन कौन से हमें पार्ट्स मिलते हैं वो भी हम देखेंगे। और वीडियो में दोस्तों बने रहे, मैं इसमें आज आपको सारे टूल्स वगैरह दिखाऊंगा, कितने भी इसमें जो हमारे जो हैं टूल्स मिलते हैं और उसकी सेटिंग वगैरह कैसे होती है, कैसे ये वर्क करता है। तो कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पर एक गाइड मिल जाती है, तो इसको हम साइड कर देते हैं। और एक हमें मिलती है इस तरीके से वायर, देखिए ये वायर जो है हमारा यहाँ पर ये वाला मीटर आ जाता है और यहाँ पर जो है ये हमारा सेंसर है जो पहिए के आगे काम करेगा। और इसके साथ हमें ये टाई मिल जाती है, देखिए ये हमारी टाई है जो इसके अंदर बांधने के लिए मिलती है। और एक हमारा ये सेंसर मिलता है हमें, जो सेंसर हमारा ये पहिए के अंदर लगता है, जो हमारी स्कोप व्हील की तिल्ली होती है वहाँ ये लगता है। और एक हमें इसके अंदर ये बैटरी मिल जाती है अलग से, ये रही बैटरी का नंबर देख लीजिए आप, एल आर चवालीस। और ये हमारा मीटर हो गया। तो अब इसकी मैं सेटिंग आपको पूरी दिखाता हूँ किस तरीके से वर्क करता है ये। तो देखिए इसको जो है पहले हम ओपन करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए स्क्रू का निशान दिया गया है, तो इसको जो है हम पहले ओपन कर लेते हैं। ये देखिए ये ओपन हो गया हमारा इस तरीके से। अब यहाँ पर हम ये वाली बैटरी को डालेंगे। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखें, पूरे वीडियो के अंदर मैं आपको आज बता दूंगा इसकी सेटिंग कैसे होती है, किस तरीके से ये यूज होता है। आप देखिए ये सेल हमने यहाँ लगाया और इस वाले इसको थोड़ा सा प्रेस करके और वापसी इसको इस तरीके से लगा दिया। तो ये देखिए ये चालू हो गया। अब यहाँ पर ये क्या है दोस्तों, यहाँ पर जो है ये हमारा हो गया इसके अंदर जो सेटिंग वगैरह। तो सेटिंग हम कैसे करेंगे वो देखिए। तो पहले मैं पूरा इसे टोटल कर देता हूँ। तो ये देखिए ये अभी हमारा बिल्कुल जीरो जीरो है। अब मैं यहाँ क्या करूँगा, दोनों बटन को प्रेस करके रखूँगा। ये देखिए दोनों बटन को प्रेस, और तो मैं दोबारा दबा लेता हूँ क्योंकि वहाँ पर जो है सेटिंग चेंज हो गई। यहाँ पर हमें करना है दो और यहाँ पर हमें करना है चार। तो ये हो गया हमारा बीस बयालीस। ये सेटिंग हमारी कंप्लीट हो गई। अब ये यहाँ पर दिखा रहा है कि हमें अपनी जो cycle की स्पीड है वो कितने तक रखनी है लास्ट। तो यहाँ पर बीस भी है, चालीस भी है, साठ भी है। तो हम यहाँ पर साठ पे क्लिक कर देते हैं क्योंकि हमें साठ तक ही रखनी है, और इसको कर देते हैं कंप्लीट। ये हमारी यहाँ पर इसमें टाइम आ गया। अब टाइम जो है, अब मैं टाइम की सेटिंग दिखाता हूँ आपको हम कैसे कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैं टाइम की सेटिंग निकाल लेता हूँ। ये हमारा टाइम चल रहा है। तो ये देखिए ये आ गया चौबीस, तो इसको कर देते हैं हम। अब यहाँ पर देखिए ये वाला पॉइंट आ गया हमारा। तो यहाँ पर जैसे कि हमने देखिए चार कर दिया, फिर ये वाला हमारा जो मिनट आ गया, यहाँ पर जितना करना चाहेंगे उतना हो गया। फिर एक बार और प्रेस करेंगे तो देखिए चार बज के चौदह मिनट यहाँ पर हमने सेट कर दिए। तो इस तरीके से देखिए अब सेटिंग पूरी हो गई इसके अंदर। मतलब कि अगर आप एक दो बार यूज करेंगे तो आप भी इसको समझ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर ये काम कैसे करता है। अब मैं इसको देखिए इसके अंदर लगा देता हूँ। ये देखिए ये हमारा इसके अंदर लग गया। अब यहाँ पर देखिए ये काम कैसे करेगा। ये देखिए ये मीटर मैंने हाथ में लिया। अब जो हमारा व्हील होगा वो इस तरीके से घूमेगा। ये देखिए, ये देखिए। तो देखिए जब मैं इसको यहाँ पर इस तरीके से देखिए सेंसर के पास ला रहा हूँ, ये देखिए, तो यहाँ पर हमारी देखिए कि जो स्पीड है वो दिखा रहा है। ये देखिए, तो इस तरीके से ये काम करता है दोस्तों। तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको इसको पूरी डिटेल देता हूँ किस तरीके से काम करता है, कैसे सेटिंग होती है। तो देखिए इसके अंदर आपको बहुत ये भी मुझे चीज़ इसमें अच्छी लगी कि इसमें जो है आपको यहाँ पर जो है टाइम भी मिल जाता है, इसके अंदर किलोमीटर मिल जाती है इसके अंदर। ये देखिए मैं टाइम भी आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर वॉच वगैरह सारी चीज़ है। ये देखिए इसमें वॉच भी आ गई, किलोमीटर भी आ गया, सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाती है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।